कैसे हैं आप सभी? आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आज की करंट अफेयर की क्लास में। आज है 24 सितंबर 2021 और आज से जुड़े हुए जितने भी करंट अफेयर के क्वेश्चन हैं आप सभी से डिस्कस किए जाएंगे। सेशन आप सभी के लिए सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण होने वाला है, तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस सेशन को पूरा देखें जिससे आप सभी को हमारे द्वारा दी जा रही प्रत्येक जानकारी आसानी से प्राप्त हो सके। तो अपने सेशन की तरफ मूव करेंगे, इससे पहले आप सभी को बताना चाहेंगे, अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel study with Tiwari ji को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आज ही सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ साथ अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिए। आज है आप सभी का 24 सितंबर 2021 और करंट अफेयर का सेशन आप सभी के सामने है। और पहला क्वेश्चन आप सभी से पूछा गया है, बताइए अंतर्राष्ट्रीय सांकेतिक भाषा दिवस कब मनाया जाता है? तो आप सभी का इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो 23 सितंबर इसका सही आंसर हो जाएगा। तो आप सभी को याद कर लेना है, अंतर्राष्ट्रीय सांकेतिक भाषा दिवस कब मनाया जाता है? तो 23 सितंबर को मनाया जाता है। महत्वपूर्ण बिंदु की बात करें तो इसका विषय क्या था इस बार? तो 2021 के अंतर्राष्ट्रीय सांकेतिक भाषा का विषय था हम मानवाधिकारों के लिए हस्ताक्षर करते हैं, यानी कि we sign for the human rights इसका विषय था। तो आप सभी को याद कर लेना है अंतर्राष्ट्रीय सांकेतिक भाषा दिवस का विषय 2021 में हम मानवाधिकारों के लिए हस्ताक्षर करते हैं, यानी कि we sign for the human rights ये हो जाएगा। देखते हैं सितंबर के कुछ महत्वपूर्ण दिवस आप सभी के सामने दिए गए हैं जो हाल फिलहाल में आप सभी के सामने आए हैं। तो ये चीज़ें आप सभी की रिवाइज होती रहे, इसलिए आप सभी को रोज़ इसे रिवाइज करवाया जाता है और आप सभी के दिमाग में साथ साथ ये बैठता चले। तो सबसे पहले देखते हैं विश्व नारियल दिवस कब मनाया गया है। तो आप सभी का सही आंसर क्या हो जाएगा? तो 2 सितंबर हो जाएगा। राष्ट्रीय गगनचुंबी इमारत दिवस कब मनाया गया है? 3 सितंबर हो जाएगा। शिक्षक पर्व 2021 कब मनाया गया है? तो 5 से 17 सितंबर तक इसे मनाया गया है। राष्ट्रीय पोषण सप्ताह 2021 कब मनाया गया है? तो 1 से 7 सितंबर तक मनाया गया है। अंतर्राष्ट्रीय गिद्ध जागरूकता दिवस कब मनाया गया है? तो 4 सितंबर को मनाया गया है। इस तरीके से अंतर्राष्ट्रीय चैरिटी दिवस कब मनाया गया? तो 5 सितंबर को मनाया गया है। राष्ट्रीय शिक्षक दिवस कब मनाया गया है? 5 सितंबर को मनाया गया है। आप सभी से पूछा जाता है कि विश्व शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है, तो आप सभी का इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो 5 अक्टूबर हो जाएगा। तो आप सभी को इसे याद कर लेना है। International day of clean air for blue sky 7 सितंबर को मनाया जाता है। खाद्य प्रसंस्करण सप्ताह 6 से 12 सितंबर 2021 तक मनाया गया है, तो आप सभी को याद कर लेना है। International day to protect education from attack इसे 9 सितंबर को मनाया गया है। वर्ल्ड सुसाइड प्रिवेंशन डे को 10 सितंबर को मनाया जाता है। वर्ल्ड ईबी डे 9 सितंबर को मनाया गया है। हिमालय दिवस 2021 9 सितंबर को मनाया गया है। International day for south south cooperation 12 सितंबर को मनाया गया है। वर्ल्ड फर्स्ट एड डे अथवा विश्व प्राथमिक उपचार दिवस को 11 सितंबर को मनाया गया है। राष्ट्रीय हिंदी दिवस 14 सितंबर को मनाया जाता है। अगर आप सभी से पूछा जाता है कि विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है, तो आप सभी को इसे याद कर लेना है कब मनाया जाता है, तो 10 जनवरी को इसे मनाया जाता है। आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, इसे आप सभी को याद कर लेना है।
अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस की बात की जाए तो 15 सितंबर को इसे मनाया जाता है। राष्ट्रीय इंजीनियर्स दिवस 15 सितंबर को, अंतर्राष्ट्रीय ओजोन परत संरक्षण दिवस 16 सितंबर को और विश्व रोगी सुरक्षा दिवस 17 सितंबर को मनाया जाता है। विश्व बांस दिवस 18 सितंबर को, अंतर्राष्ट्रीय लाल पांडा दिवस सितंबर के तीसरे शनिवार को, अंतर्राष्ट्रीय समान वेतन दिवस 18 सितंबर को, विश्व जल निगरानी दिवस 18 सितंबर को और अंतर्राष्ट्रीय तटीय सिपाही दिवस सितंबर के तीसरे शनिवार को। तो आप सभी को ये दो दिवस याद कर लेने हैं जो आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, क्योंकि आप सभी के पेपर में दे सकता है इसे मनाया कब जाता है। तो आप सभी के अगर पेपर में दे देगा 18 सितंबर तो ये गलत ऑप्शन हो जाएगा। आप सभी को मार्क क्या करना है तो सितंबर के तीसरे शनिवार को आप सभी को मार्क करना है। अगर आप सभी से ये पूछा जाता है कि इस बार इसे कब मनाया गया है तो इन दोनों का सही आंसर क्या हो जाएगा, तो 18 सितंबर इसका सही आंसर हो जाएगा। तो दोनों में डिफरेंस है। अगर आप सभी से पूछा जाए कब मनाया गया है वर्ष 2021 में तो 18 सितंबर को मनाया गया है, और मनाया कब जाता है अगर ऐसा पूछा जाता है तो सितंबर के तीसरे शनिवार को इसे मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस 21 सितंबर को मनाया गया है। विश्व अल्जाइमर दिवस 21 सितंबर को, अंतर्राष्ट्रीय बधिर सप्ताह दिवस 2021 20 सितंबर से 26 सितंबर तक इसे मनाया गया है। और लास्ट है आप सभी का विश्व राइनो दिवस जिसे 22 सितंबर को मनाया गया है। तो आप सभी के सामने जो भी यहाँ पर दिवस थे अभी तक के सितंबर के महत्वपूर्ण दिवस के रूप में आप सभी को बताया गया है, इसे आप सभी को याद करते चलना है। दूसरा नंबर क्वेश्चन पूछा गया, निम्नलिखित में से कौन सा शहर शीतकालीन ओलंपिक 2022 की मेजबानी करने वाला है? तो आप सभी का इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, तो बीजिंग चीन शीतकालीन ओलंपिक खेल 2022 की मेजबानी करने वाला है और इसने ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल की मेजबानी वर्ष 2008 में की थी। तो इस तरीके से ये पहला शहर बन जाएगा जिसने ग्रीष्मकालीन और शीतकालीन ओलंपिक खेल की मेजबानी की है। तो आप सभी को याद कर लेना है। बीजिंग 2000, ये क्वेश्चन आप सभी के लिए बना क्यों था, सबसे पहले आप सभी को ये बताना चाहेंगे। तो ये क्वेश्चन आप सभी के लिए इसलिए बना है क्योंकि हाल ही में बीजिंग 2022 शीतकालीन ओलंपिक ने अपने आधिकारिक आदर्श वाक्य, इसका नाम क्या है, तो एक साझा भविष्य के लिए एक साथ का अनावरण किया है, यानी कि टुगेदर फॉर शेयर्ड फ्यूचर। ये आप सभी को वाक्य याद कर लेना है। ये ओलंपिक शीतकालीन ओलंपिक बीजिंग 2022 शीतकालीन ओलंपिक ने इसे आधिकारिक तौर पर अपना आदर्श वाक्य घोषित किया है, तो आप सभी को याद कर लेना है। आगे आने वाले आगामी जो आप सभी की ओलंपिक है इन्हें आप सभी को याद कर लेना है। तो वर्ष 2022 में बीजिंग में विंटर ओलंपिक होना यानी कि शीतकालीन ओलंपिक होना है 2022 में। फिर 24 में आएगा पेरिस में ग्रीष्मकालीन ओलंपिक होना है, तो आप सभी को याद कर लेना है। इधर आप सभी का शीतकालीन ओलंपिक है 2026 में जो कि मिलान कोर्टिना में खेला जाना है। इसके बाद 2028 में होगा लॉस एंजलिस में समर ओलंपिक, और समर ओलंपिक जो आप सभी का 2032 में होगा ये ब्रिस्बेन में होगा। तो प्रत्येक चार वर्ष के अंतराल में जैसा कि आप सभी को दिखाई पड़ रहा होगा इसे आयोजित किया जाता है, तो आप सभी को याद कर लें। अगर आप सभी से पूछा जाता है कि ओलंपिक खेलों का आयोजन कितने साल बाद किया जाता है, यानी हर चार साल पर इसका आयोजन किया जाता है, आप सभी को याद कर लेना है। तीसरा नंबर क्वेश्चन आप सभी से पूछा गया, हाल ही में जी एंटरटेनमेंट इंटरप्राइजेज लिमिटेड के निदेशक मंडल ने किस कंपनी के साथ कंपनी के विलय को सहमति सर्वसम्मति से मंजूरी दे दी है? तो आप सभी का इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो सोनी पिक्चर्स नेटवर्क इंडिया द्वारा इसका विलय कर दिया गया, यानी कि जी इंटरटेनमेंट इंटरप्राइजेस लिमिटेड और सोनी पिक्चर्स नेटवर्क इंडिया का आपस में विलय हो गया है। आप सभी को याद कर लें, आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहने वाला है। बात की जाए कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं की, तो जी इंटरटेनमेंट जो है वो सैंतालीस पॉइंट जीरो सात फीसदी हिस्सेदारी होगी। तो जी इंटरटेनमेंट की हिस्सेदारी कितनी होगी इसमें? तो सैंतालीस पॉइंट जीरो सात फीसदी हिस्सेदारी होगी। और सोनी इंडिया की बात की जाए तो इसकी संयुक्त कंपनी में कितनी हिस्सेदारी होने वाली है? तो बावन पॉइंट नौ तीन इसकी हिस्सेदारी होगी। तो आप सभी को याद कर लें, सैंतालीस पॉइंट जीरो सात फीसदी हिस्सेदारी किसकी होगी? तो जी इंटरटेनमेंट की होगी। और सोनी इंडिया की हिस्सेदारी कितनी होगी? तो बावन पॉइंट नौ तीन होगी। अब विलय के बाद सोनी इंडिया के पास विलय की गई कंपनी में अधिकांश निदेशकों को नियुक्त करने का अधिकार होगा, इसे आप सभी को याद कर लेना है। और जी इंटरटेनमेंट के सीईओ हैं पुनीत गोयनका, इन्हें पाँच साल की अवधि के लिए विलय की गई इकाई के एमडी और सीईओ होंगे। आप सभी को याद कर लें, इनका नाम क्या है? तो पुनीत गोयनका इनका नाम, इन्हें पाँच साल के लिए एमडी और सीईओ बनाया गया है। आप सभी को याद कर लेना है। चौथा नंबर क्वेश्चन पूछा गया, हाल ही में संयुक्त राष्ट्र महासचिव एंटोनियो गुटेरेस ने किसे क्षेत्र में संयुक्त राष्ट्र महासभा में एक सतत विकास लक्ष्य अधिवक्ता के रूप में नियुक्त किया है? तो आप सभी का इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो कैलाश सत्यार्थी इसका सही आंसर हो जाएगा। आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसे आप सभी को याद कर लेना है। आगे आप सभी से कुछ महत्वपूर्ण बिंदु के बारे में बताया गया तो आप सभी को याद कर लेना है। एंटोनियो गुटेरेस जो है संयुक्त राष्ट्र सभा के महासचिव हैं, आप सभी को याद कर लेना है। इन्होंने कैलाश सत्यार्थी और वैलेंटीना मुनोज रबनाल और माइक्रोसॉफ्ट के अध्यक्ष ब्रैड स्मिथ और के पॉप सुपरस्टार हैं ब्लैक पिंक, इन्हें नए आप सभी को एसडीजी अधिवक्ता के रूप में नियुक्त किया गया है। तो आप सभी को याद कर लेना है कितने लोगों को, तो एक, दो, यहाँ पर आप सभी के तीसरे हो जाएंगे और ये चार, तो चार लोगों को यहाँ पर नियुक्त किया है, आप सभी को याद कर लेना है। अब इसके साथ ही संयुक्त राष्ट्र में कुल कितने एसडीजी हो जाएंगे, तो आप सभी को याद कर लेना है, टोटल इनके चार के ऐड होने के बाद सोलह एसडीजी हो जाएंगे, आप सभी को याद कर लेना है। पांचवा नंबर क्वेश्चन पूछा गया, हाल ही में संयुक्त राष्ट्र प्रायोजित सतत विकास समाधान नेटवर्क द्वारा सतत विकास लक्ष्यों को प्राप्त करने हेतु बांग्लादेश की स्थिर प्रगति के लिए एसडीजी प्रगति पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? आप सभी के पिछले क्वेश्चन में आप सभी को नाम सुनने को मिला था एसडीजी को, और ये भी क्वेश्चन उसी तरीके से पूछा गया है। तो आप सभी का इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो बांग्लादेश की प्रधानमंत्री हैं शेख हसीना, इन्हें यह पुरस्कार प्राप्त हुआ है, तो आप सभी को याद कर लेना है। बात की जाए बांग्लादेश की, तो बांग्लादेश की राजधानी ढाका है, इसकी मुद्रा टका है। आप सभी से अगर पूछा जाता है कि प्रधानमंत्री कौन है, तो शेख हसीना हो जाएंगी, राष्ट्रपति अब्दुल हमीद हो जाएंगे, राष्ट्रीय खेल कबड्डी है। और अगर आप सभी से पूछा जाता है कि बांग्लादेश की सीमा कुल कितने भारतीय राज्यों से टच करती है, तो आप सभी को याद कर लेना है पांच राज्यों से। कौन कौन से राज्य हैं? पश्चिम बंगाल, मेघालय, असम, त्रिपुरा और मिजोरम। अगर आप सभी से पूछा जाता है कौन सा राज्य है जो तीन ओर से बांग्लादेश से घिरा है, तो आप सभी का सही आंसर क्या हो जाएगा? त्रिपुरा इसका सही आंसर हो जाएगा। आप सभी से पूछा जाता है कि किस देश के साथ भारत की सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा लगती है? तो आप सभी को याद कर लेना, बांग्लादेश के साथ कुल चार हज़ार छियानवे किलोमीटर की सीमा लगती है, जो भी, जो कि किसी भी देश द्वारा सर्वाधिक लगती है। तो आप सभी को याद कर लेना है। बात की जाएगी अगर आप सभी से पूछा जाए तो किस देश के साथ सबसे कम लगती है, तो आप सभी का सही आंसर क्या हो जाएगा? तो अफगानिस्तान हो जाएगा। आप सभी को इसे याद कर लेना है, आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है। आगे मूव करेंगे अपने क्वेश्चन की ओर। छठवां नंबर क्वेश्चन आप सभी से पूछा गया है, निम्नलिखित में से कब वाणिज्य मंत्रालय ने वाणिज्य सप्ताह मनाने की घोषणा की है? तो आप सभी का इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो 20 से 26 सितंबर तक इसे मनाया जाएगा। आप सभी को याद कर लेना है, वाणिज्य मंत्रालय द्वारा इसकी घोषणा की है कि वाणिज्य सप्ताह के रूप में 20 से 26 सितंबर तक मनाया जाएगा। आप सभी को याद कर लेना है। सातवां नंबर क्वेश्चन आप सभी से पूछा गया है, हाल ही में किस केंद्रीय मंत्री ने निवेशकों और व्यवसायों व्यवसायों के लिए national single window system launch किया है? तो आप सभी का इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो पीयूष गोयल ने इसे लॉन्च किया है। आप सभी को याद कर लेना, इसका नाम क्या है? तो नेशनल सिंगल विंडो सिस्टम इसका नाम है, आप सभी को याद कर लेना है। बात की जाए नेशनल सिंगल विंडो सिस्टम की, तो एक सिंगल विंडो पोर्टल है यह, आप सभी को याद कर लेना है, जो सरकार के आवश्यक अनुमोदन और मंजूरी प्राप्त करने के लिए निवेशकों या उद्यमियों के लिए वन स्टॉप शॉप के रूप में काम करेगा। आप सभी को याद कर लेना। इस पोर्टल को इन्वेस्ट इंडिया के सहयोग के साथ उद्योग और आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग द्वारा, यानी कि department of promotion for of industry and internal trade DPIIT द्वारा संयुक्त रूप से विकसित किया गया है। तो आप सभी को याद कर लेना है। आठवां नंबर क्वेश्चन पूछा गया, निम्नलिखित में से हाल ही में Bill and Melinda Gates Foundation द्वारा किसे 2021 के चेंज मेकर अवार्ड से के लिए चुना गया है? तो आप सभी का इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो फैरोज फैजा बेथर को इस अवार्ड के लिए चुना गया है। इसका नाम क्या है? तो चेंज मेकर अवार्ड है। आप सभी को याद कर लेना है। अब किसके द्वारा इसे दिया जाता है? तो Bill and Melinda Gates Foundation द्वारा इसे दिया जाता है। आप सभी को याद कर लेना है। महत्वपूर्ण बिंदु में आप सभी के लिए कुछ क्वेश्चन है जो आप सभी के लिए हाल फिलहाल में अवार्ड से जुड़े हुए हैं, तो इन्हें आप सभी को याद कर लें। तो अट्ठाईसवें मथुरा दास माथुर अवार्ड सीनियर से किसे सम्मानित किया गया है? तो रवि बिश्नोई को सम्मानित किया गया है। अट्ठाईसवें मथुरा दास अवार्ड जूनियर से किसे सम्मानित किया गया है? ये आप सभी का ऊपर वाला सीनियर था, ये जूनियर है। इसे अमन सिंह शेखावत को दिया गया है। न्यूरो सर्जरी में international life time achievement award से किसे सम्मानित किया है? डॉक्टर बसंत कुमार मिश्रा को। Washington DC South Asian film festival में किसकी फिल्म राहगीर ने सर्वश्रेष्ठ फिल्म पुरस्कार जीता है? तो गौतम घोष की मूवी थी, इसने Washington DC South Asian film festival में सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार जीता है। तो आप सभी को याद कर लेना, फिल्म का नाम क्या है? तो राहगीर है, आप सभी को याद कर लेना है। और लास्ट है, राजस्थानी साहित्य अकादमी पुरस्कार 2020 के लिए किस लेखक को सम्मानित किया गया है? तो भंवर सिंह सामोर को आप सभी को याद कर लेना। इन्हें राजस्थानी साहित्य अकादमी पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है। नौवां नंबर क्वेश्चन आप सभी से पूछा गया, हाल ही में किस बैंक ने अपने ग्राहकों को क्रेडिट कार्ड प्रदान करने के लिए वीजा के साथ साझेदारी की है? तो आप सभी का इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो यस बैंक इसका सही आंसर हो जाएगा। आप सभी को याद कर लेना है। यस बैंक की बात की जाए तो यस बैंक का मुख्यालय मुंबई महाराष्ट्र में स्थित है। इसके एमडी और सीईओ वर्तमान में प्रशांत कुमार हैं। इसकी स्थापना वर्ष 2004 में हुई थी और इसकी टैगलाइन क्या है? तो एक्सपीरियंस आवर एक्सपर्टाइज इसकी टैगलाइन हो जाएगी, तो आप सभी को याद कर लेना है। दसवां नंबर क्वेश्चन आप सभी का आखिरी क्वेश्चन है। आप सभी से पूछा गया, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस देश के तीन दिवसीय दौरे पर रवाना हुए हैं? तो आप सभी का सही आंसर क्या हो जाएगा? तो अमेरिका के तीन दिवसीय दौरे पर हाल ही में नरेंद्र मोदी रवाना हुए हैं, आप सभी को याद कर लेना है। महत्वपूर्ण बिंदु की तरफ नजर डालते हैं तो इस तीन दिवसीय दौरे में प्रधानमंत्री मोदी के साथ एक उच्च स्तरीय प्रतिनिधि मंडल भी है, जिसमें राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार हैं अजीत डोभाल, हर्षवर्धन श्रृंगला सहित वरिष्ठ अधिकारी शामिल हैं, तो आप सभी को याद कर लेना है। अब कोविड नाइन्टीन महामारी के प्रकोप के बाद प्रधानमंत्री मोदी की पड़ोस से परे यह पहली विदेश यात्रा है, तो आप सभी को याद कर लेना, आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। आप सभी से बात की गई है संयुक्त राज्य अमेरिका की और साथ साथ भारत की, तो आप सभी से इससे जुड़े हुए पॉइंट महत्वपूर्ण हो जाते हैं, तो आप सभी को याद कर लें। इसकी राजधानी वाशिंगटन डीसी है। वर्तमान में राष्ट्रपति जो बाइडन है, उपराष्ट्रपति कमला हैरिस हैं और यहाँ की मुद्रा यानी अमेरिका की मुद्रा अमेरिकी डॉलर है। इसके निचले सदन को हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव कहा जाता है और ऊपरी सदन को सीनेट कहा जाता है। सबसे बड़ा शहर कौन सा है? तो न्यूयॉर्क हो जाएगा, आप सभी को याद कर लेना है। भारत की तरफ नजर डालते हैं, भारत की राजधानी नई दिल्ली है। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद है। अगर आप सभी से पूछा जाता है कि किस नंबर के हैं ये, तो भारत के चौदहवें राष्ट्रपति हैं। उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू है जो कि भारत के तेरहवें उपराष्ट्रपति हैं। अगर आप सभी से प्रधानमंत्री की बात की जाए तो नरेंद्र मोदी हो जाएंगे जो कि भारत के पंद्रहवें प्रधानमंत्री हैं। मुद्रा भारत की रुपया है। ऊपरी सदन को राज्यसभा, निचले सदन को लोकसभा कहा जाता है। तो आप सभी के सामने जो भी पॉइंट रखे गए हैं इसे आप सभी को याद कर लेना है। आप सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाले हैं जो भी पॉइंट आप सभी से डिस्कस किए गए हैं। तो आज के सेशन में इतना ही। आप सभी का ये आज का यानी 24 सितंबर 2021 का करंट अफेयर था जो आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है आप सभी की परीक्षाओं के लिए। तो जो भी क्वेश्चन आप सभी से डिस्कस किए गए हैं इसे आप सभी को याद कर लेना है। अगर आप सभी को ये वीडियो पसंद आया है तो हमारे सेशन को लाइक और शेयर जरूर कीजिए और साथ साथ अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel study with Tiwari ji को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही सब्सक्राइब कर लीजिए। तो अब आप सभी को मिलेंगे हम 25 सितंबर 2021 के करंट अफेयर में एक नए क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।